अब जंग का एक और मैदान खुल गया है और इस बार ये इसरेल या हमास नहीं है इस बार है पाकिस्तान और इरान के बीच में सबसे पहले एक खबर क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ और उसके बार आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि कैसे अपनी एक गलती से पाकिस्तान जिसकी हालत पहले से ही बहुत खराब है जिसे एक वक्त ऐसा भी आया कि कोई लोन देने को तयार नहीं था वहाँ पर रोटी आटे के लिए लड़ाई हो रही थी और वही पाकिस्तान अब एक गलती से महा भिखारी हो सकता है इस वीडियो को आखर तक जरूर देखेगा और इस वक्त जो ख़वर सामने आई है पाकिस्तान और इरान की बीज एक नए युद्ध का मोर्चा खुल जाने की इस वीडियो के आखर तक आप जरूर समझ जाएंगे कि आखर इसके पीछे की कहानी क्या है शुरुआत में करती हूँ सबसे पहले ख़वर आपको बता देती हूँ ख़वर ये सामने आई कि इरान पर हमला किया पर सबसे पहले पाकिस्तान पर हमला किया गया इरान की तरफ से और उसके बाद पाकिस्तान ने एक दिन के बाद और जो बहुत खतरनाक ख़बर आग की तरह पहली फिर पूरी दुनिया के प्रतिक्रिया उस पर आने लगी ख़बर ये थी कि फिर पाकिस्तान ने भी जवाबी कारवाई की और वहाँ पर अटैक कर दिया अब सवाल आपके मन में ये भी होगा अगर आप युद्ध से जुड़ी हुई जानकारी रखते हैं कि अगर पाकिस्तान और इरान दोनों का दुश्मत एक है यानि कि अलगा हुआ तो फिर आखिरंग दोनों के बीच में वो देश जो कटर इस्लामिक देश माने जाते हैं तो वो तो वहां के आतंकी संगठन पर कर रहा है उस आतंकी संगठन पर जिसे पाकिस्तान ने पाल पोस्कर बढ़ा किया है यानि कि पाकिस्तान उसे इस वक्त शरण दे चुका है अब जब पाकिस्तान की तरफ से जवाबी कारवाई की गई तो पाकिस्तान की तरफ से भी यही कारम सामने आया लेकिन क्या है इस सच में है अब चुकि जब पाकिस्तान की तरफ से कारवाई की गई है तो वहाँ पर मौत की भी खवर मिल रही है यह आकड़ा 9-10 के करीब है अब इन सब के बीच में समझना जरूरी है कि इसका इतिहास भी क्या कहता है दरसल एक समझोता है जो इरान और की बीच में हुआ है और वह समझोता है गैस पाईप्लाइन को लेकर इरान और पाकिस्ताव अगर मैं आपको एसे और सरल भाशा में समझाओं तो अपस में लगभग 900 किलो मीटर की सीमा है जो दोनों आपस में शेर करते हैं साजा करते हैं अब आप ऐसे समझे एक बलुचिस्तान इरान की तरफ है और एक बलुचिस्तान पाकिस्तान की तरफ है और जब हमला किया गया तो यहीं पर किया गया है अब यह जो बलुचिस्तान वाला हिस्सा है यहां बारे में मैं थोड़ा सापको बता देती हूं इस पर पाकिस्तान पर इसी आतंगवादी संगठन को शरण देने का आरोप है पालने पोसने का बढ़ाने का आरोप है जो पाकिस्तान पर इससे पहले आपपर इरान पर एक हमला हुआ वी करता है कि वह नहीं के लोगों की स्वतन्तृते ल हमेशा लड़ता आया है और उसी इतिशा में ये इस तरीके के हमले करता है मैं आपको ये भी बता दू कि 2013 से वहाँ पर जो बलुचिस्तान वाला जो इरान वाला इलाका है वहाँ पर ये हमेशा से अक्टिव रहा है और इससे पहले भी कई सारी ऐसी खबरे इसी संगठन से जुड़ी हुई सामने आई याँ इरान ने स्ट्राइक करते हुए ये कहा कि हमने टार्गिट इस आतंगवादी संगठन को किया था यानि कि दोनों ने एक दूसरे पर आरोप क्या लगाया कि आरोप ये कि आप दोनों ही आतंगवाद के मामले में आतंगवाद को रोकने में विफल हो गये हैं अब सच्चाई एक ये भी कहती है कि एक समझोता है गैस पाइपलाइन को लेकर इस समझोते को पूरा करने के लिए इससे पहले कई बार इरान पाकिस्तान को नोटस तक दे चुका है अब थोड़ा सा ये भी जान लेजिए कि समझोते के तहट कहा क्या गया था 2012 अक्टूबर का वो वक्त था जब इस समझोते को किया गया और पाकिस्तान की तरफ से 2014 दिसंबर तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करने की बात की गई लेकिन हुआ क्या वो अधर में लटक गया वो पूरा नहीं हो पाया इरान इसको लेकर कई बार नोटिस जारी कर चुका है इसको लेकर कानूनी लड़ाई करने की भी चेताबनी दे चुका है अब ध्यान से सुनिएगा अगर पाकिस्तान इसको अधर में लटकाए रखता है अगर पाकिस्तान इस परियोजना को ये जो प्रोजेक्ट है उसे पूरा नहीं करता है तो 18 अरब डॉलर का जुर्माना पाकिस्तान को चुकाना होगा ये वो पाकिस्तान है जहां पर आटे रो मार्च-अप्रेल के समय में, तैयार रहने को कह दिया गया था, 18 अरब डॉलर जुर्माना भरने के लिए, अब ऐसे वक्त में जब जन्वरी का महिना है, यानि कि 2024 है, मार्च-अप्रेल का वक्त आने ही वाला है, तो ऐसे वक्त में अटाग करना ये भी कनेक्टड एथ, अब यह जाता है कि वहां पर एरान पर जो बलुचिस्तान का पर पर वहां फार जो बसंतन नहीं होता है अब ये जो जैशल अदल आतंगबादी संगठन है वो इसी नाम पर जो जिस पर आरोप पाकिस्तान पर है उसे पालने पोसने का अब वो इनहीं की स्वतंतृता की बात करते हुए बहुत बार ऐसा हमने देखा है कि इरान के इस इलागे पर अटाइक करता है लेकिन आप कहा य ये तो बड़ा कारण नहीं है तमाम सवाल है अब इस सब के बीच में आपके मैंने एक सवाल ये भी होगा हिंदुस्तानी होने के नाते भारत के नागरित होने के नाते कि अब देखिए जब दुनिया में कोई भी युद्ध होता है तो तमाम देशों पर भी इसका असर है कि भारत की आतंगबात को लेकर जीरो टॉलरेंस की नीती है लेकिन ये भी कहा है कि अपने आपकी रक्षा करने का अधिकार हर देश को होता है मैं आपको ये बता दू कि चाहे कोई भी मोर्चा हो चाहे कोई भी प्लैटफॉर्म हो भारत हमेशा जीरो टॉलरेंस की नीती आतंगवाद को लेकर रखता आया है और एक बार फिर से यही हुआ भारत मैं आपको ये भी बता दूँ कि पाकिस्तान को लेकर बहुत मुखर होकर ये कहता है कि भारत पाकिस्तान से तब तक अच्छे रिष्टे नहीं रख सकता जब तक कि पाकिस्तान आतंगवाद को पालना नहीं होगा तो भारत का स्टांड बहुत क्लियर है कि अगर यह आतंगवार्थ के समर्थंग है कि टो हम अनेना देना नहीं है वो देश जाने और उनका काम जाने बहुत देश ही भाशा MAY अब इन सब के पीच में सवाल ये भी है कि क्या आने वाले समय में पाकिस्तान और इरान के बीच में एक बड़ा युद्ध होता हुआ भी देख सकता है क्या मैं आपको बता दू इसका डिप्लोमेटिक आंसर दिया गया है इन्हीं दोनों देशों के तरफ से कि हमारी रड़ा इसके पीचे वो बड़ी जो ग्यास पाइप्लाइन पर योजना है जिसको पूरा करने का दबाव इससे पहले भी इरान बरातर आया अब सवाल ये भी है कि जब संदेश यहां से दे दिया गया है पहले वहां से हमला किया गया फिर पाकिस्तान की तरफ से अच्छा मैं आप इसके वक्त में आटैक आने वाले चुनाओं पर बहुत बड़ा असर डाल सकता था इसलिए माना ये भी जा रहा है कि पाकिस्तान ने इतनी तुरित तरीके से कारवाई कर दी लेकिन क्या पाकिस्तान इसे समच जाएगा कि ये इशारा है उस प्रोजेक्ट को पूरा करने का जो अधर में लटका हुआ है और अगर समच जाएगा तो पहले से कंगाल हो चुका पाकिस्तान इसे पूरा कैसे करेगा क्योंकि उसे कर्स देने को कोई तयार नहीं है और पाकिस्तान की खुद की हालत कितनी माली कितनी खराब है ये पूरी दुनिया जानती है अगर मैं इन 2014 में पूरा हो जाना था 2024 हो गया है तो क्या अभी ये पूरा कर पाएगा इन सब पर नजर हमारी लगातार बनी रहेगी अगर आप युदु से जुड़ी हुई खबरों में इंट्रेस्ट रखते हैं और ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप कॉमेंट करके भी पताये